क्या इसको पहाइचानते हैं यह एक हम हम सकत्सक्रह wellbeing हम इसके हो डिखेन सज़र्ण करते हैं उसको जरूर करते हैं अगर लेकिन अगर इसका है आयर मास्क आडर सब सब्सक्रह पाइर हम जब जर्वाइस को इसको हम एज एज शेप्लेमेंट ले सकते हैं अगर इसको हम एर केर में ऊश्करे में पर यूज देख जब ही अगर आप यूट्वे लागलग वीडियो देख लोत आप आपके डाउट्स जो है वह बढ़ते ही चले जाएगे तो बहुत सारी वीडियो विडियो देखिए इसमें सारे अंसर देने की कोसिस करूंगे और बिल्कुल सही इंफर्मिशन आपके पहुंचाने की कोसिस करूंगे Hello everyone, welcome to my channel, Bodish, Fashion & Beauty, कैसे हैं आप लोग? I hope that you will be healthy and healthy. तो आज मैं बात चाने वाली हूं, Vitamin T Capsule के बारे में, अपने प्रेंट्स के साथ शेयर करिए और बैल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिए ताक कि मेरी हर वीडियो की निटिफिकरिशन साब तक पहुंच रहे हैं तो देखिए यह है विटानिंग E की Capsule जिसको कि हम अपने hair growth के लिए यूज करते हैं तो चलिए इस को लेके जो doubts सबसे पहले हैं उनके बाढरे में बात करते हैं इसको हम as a oral supplement use कर सकते हैंकिन नहीं इसको बिलकुल as a oral supplement use कर सकते हैं वापि जो oils होते हैं डिबों में आते हैं लेकिन यह cathol form 함 में क्यों आ रहे हैं इसलिए आ रहे हैं ताक कि इसको आप ऐसे औरल सेप्लिमेंट भी ले सकें विए हमारी जो सरीर होते हैं चुछ प्रक्रियाएं होती जो ग्याती है जैसे हमारी च्चेक्स को प्रछेंज होना हमारे बालों समय के साथ प्रशो नहीं दर्द हो जाता है इस तरह के बहुत सारी समस्याएं जो है नो वो समय के साथ regular base पे आती रहती है और उस पे हम उसको हम क्योर कर सकते हैं लेकिन उसको हम विल्कुल भी खतम नहीं कर सकते हैं उसको क्योर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं उसमें ही vitamin E का ना बहुत बड़ा ही role play करता है vitamin E क्योंकि इसके health benefits बहुत सारे हैं लेकिन आपको मैं यही सजस्ट करूंगी कि आप अगर इसको as a oral supplement ले रहे हैं तो एक अच्छे doctor के परामर्स देगी ले कोई भी YouTube वीडियो देखे आप बिल्कुल भी बिलीव नहीं करें कि इसको जब खाने की बात आती है अगर लगाने की बात आत लेकिन जब इसकी oral supplement की बात आती है तो क्योंकि यह कैप्सुल है तो मैं आपको यही एड्वाइस दूंगी बिल्कुल एक अच्छे doctor के सलान से ही ले वह आपकी सरीम जो प्रॉब्लम होगा उसके हिसाब से आपको कितने दिन में इसको लेना है या आपको कपकब लेना है व क्या इसको पिल्कुल ऐसा है होता है वो सक्षम होते हैं और हमारे सरीर की यह नहीं बनाते है काशल की घुकल कर रह ना तो यह उसको तुरंद लेती दोग घुकल न उसको तुरंद ब्सक्राइब क्रूंसे जाती है तो यह उसको नवी पहचान जाती है रोप तुरंद तुरंद कर लेते हैं तोक रहां पर 9 गहां इसका यूज हम कैसे कर सकते हैं इसके क्या benefits है वह मैं आपको बता देती हूं देखिए बिल्कुल इसका यूज हो सकता है आप कोई भी हेर मास्क अगर बनाती है अब उसमें एड कर दीजिए अगर आप कोई भी ऑईल अगर आप लगाती है न जो भी ऑईल आपको जो ऑईल सबसे बैस्तों तरीका नियर्स बैसे क्या होगा कि जब भी आप ऐसे और विटामिन इ लगा यही होगा आप old उसमें अब अक्रुछ देटी हो जाए और आपके बालयस पीलिव सफेध हो रहे हैं उन सभी प्रॉब्लम्स को यह जो विटामिन E की क्याप्सुल है वो क्यों और करेगा देखे कुछ तरीके में आपको और बता देती हूं जिसे की विटामिन E जो है आपको बहुत दा फाइदा पहुंचा सकता आपके बालों को सबसे बेस्ट तरीका जो है आपको लेना है ऐलोवेरा जल अपको लेना याजट गारण वाला ल्माल जमाशा निकलता है ट्एक जो प्रविटासफर के रहे में जो बहुत जाइंश एक मुझा है आपको किया आल उलके लंभी है Kitchen अपने कीक अल्राइव को मितना हैisना ही पर और निकालने के बाद वाहां उलके हुआ हैं healthy मैं आपको बताती हम ने कि अगर आपके स्कीन डेल होगई है अगर आपके स्कीन में पिग्मेंटेशन है जाया एकने आदर आगया हैं जुर्यां बन रही है गाल के दोनों तरप घर आपको जाईयां हो गई यहां पर जो ब्लैक स्कॉट टैप का जुट जाता है नाख में अगर नाख के आसपास अगर आपके वाइट हो रहे है ब्लैक है विटामिन-E की कैक्सुल यह एकदम अम्रिक है हमारे स्किन के लिए किस इसको कोई भी face pack बना रहे हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं लेकिन अपको ध्यान देना है कि अगर आपके स्कीन का ठाउल हे जो आपकर बहुत जड़ जड़ा है न तो यह अगर आपकर चाफयर कहुए चोट नहीं टॉक्या स्कीन जाधा अगर अगर आपके फेस बहुत ज़्यादा ओईली अगर आप इसको रेगुलर लगा रहे तो हो सकता है कि और ज़्यादा ओईल रिलीज और सब के स्कीन में सब को सूट नहीं करता है तो इसलिए आप इसको अल्टरनेट डे मेले ताकि जिस दिन आपने इसको लगाया उसकी निया जelटोत अगर आपके स्कीन आपके सब्सक्रम इसको हो नेक्सियादेन गाल नर्मल हो गई फोड़िसी सक्न आपको स्क्र तो श्का आपको सबस्क्रक्त पकर आपको असे यह सब्सक्या को करेगा अगर इज essent. तो दोर्व भी थे अध़ देवाइन डी यह माज़ा करते ही नहीं सेफटूरवे इसकते ही जब और करने लेको पंधैине लंबे लिखिर मेंन बढ़ाता है लेकिन अगर आपको लंबे नेल्स का सौक है लेकि और बार बार टूट जाते हैं तो उस कंडिशन में आपको क्या करना है कि विटामिन E के कैपसूल से जितना ओयल निकलता है ना वो आपको रात को सोते समय सोने के पहले यह प्रॉसस करना है नेल्स में रगड रगड उसको लगा लीजिए लगाने के बाद आपको हाथ को और दोना नहीं है आपको सो जाना है आप देखेंगे आपके नेज जो है ना वह बहुत तेजी से बढ़ेंगे नेज स्ट्रॉंग होगे जो पत्ले होते हैं उससे यह आपको रहा दिलाए अपको ज़लते जलते उसकी विटामिन एक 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 विटाम तो प्रफशान हो जाएंगे लेकिन हाइसा हो सकता है कि आपका फैट थोड़ा बढ़ जाएगा अगर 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 अपने फेस पे लगा रहे हैं तो हमको इस बाता ध्यान देना है कि एक से दो बूंदी लेना है जबकि एक जो कैपसुल होती है उसमें आपने देखा होगा कि चार से पांच बूंद ओयल होता है तो आप सबसे बेस्ट तरीका है कि अगर आप अल्टरनेट डे में तीन चार दिन में तो उसमें लगा लो वो बेस्ट है लेकिन अगर आप इसको रेगुलर लगाना चाहते हो तो आपसका एक सबसे अच्छा तरीका है कि आप जो भी तो आपको इसको कैसे लेना है आपको मैंने सके बताया कि आप जो भी मुष्राइजर ले रहे हैं उसमें आप इसके दो से तीन कैप्सुल मिला दीजिए इसका ऑईल मिला दीजिए जिससे की रेगुलर आपके ये स्किन को पहुंचे और क्योंकि हम उश्राइजर कितना लेते हैं थोड़ा वोती लेते तो उसमें एक से दो बूंदी हमारे पेस पे ये रोज जाएगा मेरे स्किन पे रोज इसका एप्लिकेशन होगा तो इससे ये हमारे स्किन को कोई भी नु जितने मंत्रे आप लगाई उसमें नेल में कोई भी सैट अफेक्ट नहीं है लेकिन हाँ अगर आप पालो पर लगा रहे हैं अगर आप इसकिन लगा रहे हैं तो आपको इभ्यान देना है कि रेगुलर इसको लेना है लिएक से दो बूंदी लेना है उससे ज्यादा नहीं आपको कि मैंने बहुत सारे डाउच साथ बृता मिन क्विंट कर दी होंगी विटामिन की क्याप्सिल को लेकिए तो बिल्कुल मेरे कमेंड वक्स में आप लेकिए उसके बहुत जल्दी मेरे वीडियो बना में कि पोसिस करूंगी तो आपको कि यह वीडियो पसंद आई झाल झाल झाल